Hello dear students, welcome my YouTube channel skillclasses में आज हम पढ़ा रहे हैं class 7 की मैथ एक्सरसाइज 6.2 और क्वेश्चन नंबर है 1, यानी आज से स्टार्ट हो रही है 6.2 और प्रीवियस वीडियो में एक्सरसाइज 6.1 कंप्लीट हो चुकी है। अगर अभी तक आप वीडियो नहीं देख पाए हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी, यहाँ सब सभी वीडियोज पढ़ सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर क्या कह रहे हैं आपसे, सॉल्व एंड वेरीफाई। एक हमें Equation दी गई है, ये simple equation चैप्टर है। यहाँ पर एक Equation दी गई six x minus three equal to twenty one. आपको क्या करना है, इसमें सॉल्यूशन करना है, यानी हमें इसमें सॉल्व करके x की वैल्यू निकालनी है एंड then आपको उसको वेरीफाई भी करना है। कैसे करेंगे देखिए, देखिए यहाँ पे इक्वल टू लिखा हुआ है, तो यहाँ पे क्या है सिक्स एक्स माइनस थ्री, तो ये वैल्यू हो जाती है एल एच एस की इक्वल टू ट्वेंटी वन, तो इसको हम लोग कहते हैं आर एच एस, यानी इक्वल टू के लेफ्ट हैंड साइड आपको एल एच एस वैल्यू कही जाएगी, यानी left hand side and equal to के आर एच एस साइड को कहेंगे राइट हैंड साइड। तो आपको क्या करना है कि इनमें से वैल्यू सॉल्यूशन करके ये जो अल्फाबेटली नंबर है x, हमें इसकी आपको वैल्यू यानी इसका आंसर हमें निकालना है। कैसे करेंगे देखें, देखिए यहाँ पे लिखा हो सिक्स एक्स माइनस थ्री, तो आप क्या लिख दीजिए six x equal to twenty one और इस माइनस थ्री को हम लोग इधर भेज देंगे और ये हो जाएगा आपका प्लस थ्री। याद रखिए जब हम किसी वैल्यू को लेफ्ट हैंड साइड से आर एच एस से यानी राइट हैंड साइड को भेजते हैं तो जो भी साइन होता है उसे हम चेंज कर देते हैं। अगर यहाँ पे माइनस की वैल्यू दी गई तो आप, आप उसे भेजेंगे तो प्लस की वैल्यू हो जाएगी। अगर यहाँ पर हमारा प्लस की वैल्यू होती और उसको हम भेजते तो यहाँ पर माइनस की वैल्यू हो जाती। तो यहाँ पर ध्यान रखिए कि जब भी हम साइन नंबर को भेजेंगे तो वो साइन जरूर चेंज हो जाएगा। अब इसके बाद देखिए सोल्यूशन देख लीजिए, six x equal to twenty one और प्लस थ्री, तो आप इनको प्लस करेंगे तो क्या आंसर हो जाएगा ट्वेंटी फोर। और अब यहाँ पर देखिए सिक्स एक्स लिखा हुआ है तो इसको हम कह सकते हैं सिक्स मल्टीप्लीकेशन है एक्स, क्योंकि यहाँ पर मल्टीपल साइन हिडन होता है तो सिक्स मल्टीपल एक्स लिखेंगे इक्वल टू ट्वेंटी फोर और वैल्यू क्या बन जाएगी अब आपकी, यहाँ पर देखिए मल्टीप्लीकेशन में है और अभी मैंने कहा कि इसे प्लस की वैल्यू हो तो उसको भेजेंगे तो माइनस हो जाता है, माइनस की वैल्यू हो तो उसको भेजेंगे तो प्लस हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए सेम ऐसी ही है, अगर मल्टीप्लीकेशन की वैल्यू है तो उसको आप भेजेंगे तो डिवाइडेशन हो जाएगा और डिवाइडेशन की वैल्यू है तो उसको भेजेंगे तो मल्टीप्लीकेशन। तो देखिए यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन की वैल्यू जब आप इसे भेजेंगे तो डिवाइडेशन हो जाएगा x equal to twenty four upon six, यानी मल्टीप्लीकेशन की वैल्यू तो जब आपने भेजा तो डिवाइडेशन हो गया। सिक्स वन जा सिक्स, अब इसे हम सोल्यूशन कर लेंगे, सिक्स वन जा सिक्स और सिक्स फोर जा twenty four, x equal to four, that is answer. बस आपको इसी तरह कोई भी क्वेश्चन की वैल्यू दी जाए और उसे आपको इसी तरह सोल्यूशन करना है और उसमें से x की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है। ठीक, अब हमें देखिए ये तो सोल्यूशन हो गई। अब हम बात करते हैं वेरीफाई की, यानी अब हमें क्या करना है कि इस क्वेश्चन को आपको वेरीफाई भी करना है। कैसे वेरीफाई करेंगे देखें, देखिए वेरीफाई करने के लिए जो भी आपको Equation दी जाए उस Equation को आपको नोट कर लेना है और जो x की वैल्यू दी गई उस x की वैल्यू को हम उस Equation में पुट करेंगे। तो यहाँ पे सिक्स एक्स को हम क्या लिख सकते हैं, six multiplication x minus three equal to twenty one.
सिक्स मल्टीप्लाई एक्स की वैल्यू देखिए हमने फाइंड आउट की हुई है फोर, उसे लिख लीजिए minus three equal to twenty one. Six four जा, यानी अब इसका मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो सिक्स फोर जा twenty four minus three equal to twenty one और ट्वेंटी फोर में से थ्री माइनस कर लेंगे twenty one equal to twenty one, that is answer. और ये हुआ इट इज अ प्रूव्ड और ये हुआ इट इज वेरीफाइड। बस आपको इसी तरह कोई भी क्वेश्चन दी जाए, इसमें देखिए ए बी सी डी करके आई तक क्वेश्चन दिए गए हैं और इसी तरह के क्वेश्चन इसमें आपको सोल्यूशन करने चाहिए। सबसे पहले आपको क्वेश्चन दी जाएगी, उसे आप सोल्यूशन करके उसका आपको एक्स की वैल्यू फाइंड आउट कर लीजिए। उसके बाद जो भी वैल्यू निकल कर आए उसको आप वेरीफाई करने के लिए उसी क्वेश्चन में आपको उस वैल्यू को पुट करना है और एलएचएस और आरएचएस दोनों आंसर आपके सेम आएंगे, इक्वल आएंगे। It is a verified question. तो आई होप ये क्वेश्चंस आपको समझ में आ गए होंगे। और इसमें बहुत सारे क्वेश्चन दिए गए, बी सी डी ई करके क्वेश्चन दिए गए, तो जो भी इसमें डिफिकल्ट क्वेश्चंस हैं और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो मैं आपको इस क्लास में आज पार्ट पे पढ़ा दे रहा हूं। तो आप जरूर देखें, पूरा वीडियो देखिए जिससे क्वेश्चंस आपको समझ में आए और ये जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं इसमें आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। कोई प्रॉब्लम क्वारीज हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में हमें जरूर लिखें कि सर यहाँ पर प्रॉब्लम है, उसे एक अलग वीडियो बना देंगे, उसका आस्क क्वेश्चन करके उसमें आपको आंसर्स भी बता देंगे। चलिए देखें नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए। सभी बच्चे पढ़ते जाएं जरूर और वीडियो पसंद आते जाए, क्वेश्चन समझ में आ जाए तो लाइक जरूर करते चलिए, जिससे मोटिवेशन मिलता रहे कि हमारे बच्चों को सभी क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं, तो आप लाइक जरूर करते जाएं। देखिए बी क्वेश्चन दिया गया seven x plus four equal to eleven, बिल्कुल सेम आपके एक ही तरह ही है, वहां पर माइनस करने के लिए कहा गया था और यहां पर आपको प्लस करने के लिए कहा गया है। इस मैथ्स की PDF की लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहां से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं और सभी क्वेश्चंस आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। कोई प्रॉब्लम हो, कोई क्वेरीज हो, ना समझ में आए तो नीचे कमेंट बॉक्स में हमें जरूर लिखें। तो देखिए ए और बी हम ड्रॉप करवा देते हैं। सी क्वेश्चन थोड़ा सा डिफिकल्ट है, इसलिए जो भी डिफिकल्ट और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है वो मैं आपको पढ़ाई दे रहा हूं, जिसमें से आपको प्रॉब्लम ना हो। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन सिक्स सी दिया गया six x minus three equal to x upon five plus twenty six. अब देखिए इस पे सोल्यूशन ध्यान दीजिए और कैसे सोल्यूशन करेंगे इस पर बहुत ध्यान रखिए क्योंकि वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और थोड़ा सा डिफिकल्ट भी है, तो आप थोड़ा सा ध्यान जरूर दीजिए। देखिए मैंने अभी कहा भी जो भी क्वेश्चन दी जाएंगी उसमें हम सोल्यूशन करके एक्स की वैल्यू ही फाइंड आउट करेंगे, तो यहां पर ध्यान दीजिए। देखिए यह सिक्स एक्स माइनस थ्री, तो आप इसे सेम वैसे ही लिख सकते हैं या नंबर नंबर एक तरफ कर लीजिए और जो भी एक्स या अल्फाबेट की नंबर है वो आप एक तरफ कर लीजिए। कैसे देखें, सिक्स एक्स लिखा तो आप सिक्स एक्स लिख लीजिए, माइनस थ्री को हम आरएचएस साइड भेज देंगे तो ये प्लस थ्री हो जाएगा और ये x upon five alphabet number है, ये प्लस पे है क्योंकि यहाँ प्लस साइन हिडन है, इसको हम एल एच साइड ले आ रहे हैं, तो ये प्लस है तो माइनस हो जाएगा, तो आप इसे लेकर आएंगे तो ये माइनस एक्स अपॉन फाइव हो जाएगा इक्वल टू, ये लिखेंगे ट्वेंटी सिक्स इधर लिखा ही हुआ है और इस माइनस थ्री को आप आरएचएस की ओर ले आइए प्लस। देखिए बहुत बच्चे गलती करते हैं, इसलिए यहां पर इस प्रोसीजर पे जरूर ध्यान रखिए। कैसे करेंगे, कि देखिए नंबर तो वही सेम था, तो आर साइड हमने वही लिखा हुआ है माइनस थ्री, यानी सिर्फ नंबर नंबर को हमने एक तरफ कर लिया हुआ है और जो अल्फाबेटली नंबर्स हैं वो उन्हें हम एक तरफ कर ले रहे हैं, जिससे हम सोल्यूशन कर पाए और इजीली आंसर्स भी हमारे आ पाए। तो यहाँ पर देखिए प्लस की वैल्यू थी प्लस एक्स अपॉन फाइव, तो हमने इसको एल एच एस में ले लिया तो माइनस एक्स अपॉन फाइव हो गया, और माइनस थ्री एल एच एस में था, इसे हम आर एच एस में लिया तो ये प्लस थ्री हो गया। अब हमें सोल्यूशन करने में थोड़ी सी आसानी हो जाएगी, इजिली हो जाएगा, इसलिए हमने ऐसे किया हुआ है। अब देखिए क्या करेंगे, सिक्स एक्स के नीचे आप अपन वन ले लीजिए, तो ये एक हो गया फ्रैक्शन नंबर, तो six upon one minus x upon five. अब हम इसे सोल्यूशन भी करेंगे, देखिए कैसे करेंगे। फाइव और वन को आप एलसीएम ले लीजिए, तो फाइव और वन का एलसीएम होगा फाइव, वन का डिवाइडेशन करेंगे फाइव में, यानी ये फ्रैक्शन सब्ट्रैक्शन हो गया, तो फ्रैक्शन सब्ट्रैक्शन की तरह ही सोल्यूशन करेंगे। वन फाइव जो फाइव, फाइव सिक्स जो थर्टी, ये थर्टी एक्स माइनस फाइव का डिवाइडेशन फाइव में करेंगे वन टाइम, फाइव वन जा फाइव है ना, और वन का मल्टीप्लीकेशन वन एक्स में करेंगे तो ये वन एक्स, वन हिडन होता है इसलिए हम यहाँ पे वन नहीं लगाते, ये आप लगाना चाहे तो आप लगा भी सकते हैं। और ट्वेंटी सिक्स और प्लस थ्री प्लस कर लेंगे तो ट्वेंटी नाइन। देखिए बहुत बच्चों को यहाँ पर प्रॉब्लम हो रही होगी, तो एक बार मैं फिर से उसका रिवीजन करा देता हूँ। फाइव और वन का आप एलसीएम लेंगे तो फाइव हो जाएगा, वन का डिवाइडेशन करते हैं पहले फाइव में, तो फाइव टाइम डिवाइडेशन वन फाइव जा फाइव, फाइव आया, और उस जो डिवाइडेशन करने पे आंसर आता है उसका न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई कर देते हैं। फाइव सिक्स जा थर्टी, थर्टी एक्स, और माइनस लिख लेंगे ना, फाइव का डिवाइडेशन फाइव में करेंगे वन टाइम, वन वन जा होगा और वन एक्स लिख लेंगे। ठीक, आप देखिए सोल्यूशन, थर्टी एक्स में से वन एक्स माइनस हो जाएगा तो ये आ जाएगा क्या twenty nine x upon five और मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा ट्वेंटी नाइन। ठीक, अब हम क्या करेंगे, इसके नीचे भी वन ले लेंगे और इक्वल टू में क्या करते हैं ये ध्यान रखिए, twenty nine x upon five equal to twenty nine upon one. जब इक्वल टू हो तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करते हैं, क्या करते हैं क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, इसका मल्टीप्लीकेशन इससे करेंगे और फाइव का मल्टीप्लीकेशन ट्वेंटी नाइन से करेंगे। तो यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो ट्वेंटी नाइन वन जा ट्वेंटी नाइन, तो ट्वेंटी नाइन एक्स हो जाएगा इक्वल टू, और इसका मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो ट्वेंटी नाइन मल्टीप्लाई फाइव। अभी मल्टीप्लीकेशन नहीं कर रहे, सिर्फ मल्टीप्लीकेशन करके हमने नोट कर लिया है। अब देखिए क्या करेंगे, ये ट्वेंटी नाइन किसमें लिखा हुआ है, ट्वेंटी नाइन मल्टीपल एक्स की फॉर्म में लिखा हुआ है कि नहीं लिखा हुआ है, आपको मैंने प्रीवियस क्वेश्चन में पढ़ाया हुआ है। अब देखिए यहाँ पे क्या है, ये ट्वेंटी नाइन मल्टीप्लीकेशन में, अब आप इसको भी इधर भेज दीजिए तो ये डिवाइडेशन की फॉर्म में चला आएगा, twenty nine multiple five upon twenty nine, और ये देखिए ट्वेंटी नाइन ट्वेंटी नाइन क्या हो जाएगा, कट हो जाएगा, इसीलिए मैंने इसका मल्टीप्लीकेशन आपको नहीं कराया हुआ था। अब वैल्यू क्या आ जाएगी, एक्स इक्वल टू, और इधर क्या रहेगा आपको फाइव, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई फाइव, दैट इज आंसर. तो इस तरह क्वेश्चन करने हैं, बस ध्यान रखिए थोड़ा सा डिफिकल्ट जरूर है लेकिन लेंदी भी है, थोड़ा सा अगर समझेंगे तो आप बिल्कुल इजीली तरीके से और स्टेप बाय स्टेप बाय आप करते जाएंगे तो कोई प्रॉब्लम भी आपको नहीं होगी।
तो यहाँ पर देखिए इतना आंसर आ गया था twenty nine upon x upon twenty nine upon one. और जब इस तरह का इक्वल टू में फ्रैक्शंस दिए जाते हैं तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करते हैं, तो ट्वेंटी नाइन वन ट्वेंटी नाइन एक्स हो जाएगा और फाइव का मल्टीप्लाई ट्वेंटी नाइन मल्टीप्लाई फाइव कर लेंगे। ट्वेंटी नाइन को लिख सकते हैं ट्वेंटी नाइन मल्टीप्लाई एक्स और ट्वेंटी नाइन को हम इधर भेज भी देंगे। तो जब हम मल्टीप्लीकेशन से एच साइड भेजेंगे तो डिवाइडेशन फॉर्म में हो जाएगा। Twenty nine multiply five point twenty nine, twenty nine twenty nine cut जाएंगे, एक्स की वैल्यू क्या आ गई आपकी फाइव। और अब क्या करना है, वेरीफाई भी करना है, इसलिए वेरीफाई पर भी ध्यान दीजिए। तो देखिए x इक्वल टू फाइव जो वैल्यू दी गई इसको वेरीफाई करेंगे। तो इसके बाद का प्रोसीजर है, तो इसको इरेज किए दे रहे हैं और जो x की वैल्यू दी गई है उससे आप यहाँ पर क्या करेंगे, आप Equation नोट करके और वेरीफाई भी कर लेंगे। ठीक, चल देखिए यहाँ पे क्वेश्चन भी क्या करेंगे। अब आपके नेक्स्ट यानी इसी के आगे, इसी क्वेश्चन के आगे हम करेंगे वेरीफाई। तो वेरीफाई करने के लिए क्या करते हैं, जो Equation नोट है उस पर ही उस x की वैल्यू जो आई आंसर्स पे आई उसी वैल्यू को हम यहाँ पर पुट कर देंगे। अब देखिए क्या करेंगे, सिक्स मल्टीप्लाई x लिखा हुआ है माइनस थ्री इक्वल टू ये x अपॉन फाइव उसी फॉर्म में लिखा हुआ प्लस ट्वेंटी सिक्स। तो जो x की वैल्यू दी गई उसको आप पुट कर दीजिए। तो six multiply five minus three equal to five upon five plus twenty six. तो देखिए सिक्स फाइव थर्टी हो जाएगा, माइनस थ्री इक्वल टू ये फाइव पंजा फाइव पंजा कट जाएंगे, यानी one plus twenty six. Thirty, thirty में से थ्री माइनस करेंगे तो twenty seven equal to twenty six और वन प्लस कर लेंगे ट्वेंटी सेवन, तो twenty seven equal to twenty seven हो जाएगा, दैट इज आंसर। बस इस तरह आप वेरीफाई भी इजिली कर सकते हैं, यानी जो भी आंसर आया हुआ है उस आंसर को आप उस Equation में पुट कर दीजिए। पुट करने के बाद जो सोल्यूशन आएगा तो जो आंसर आएंगे वो L H S equal to R H S आपको मिलेंगे ही मिलेंगे, दैट इज द आंसर। तो आई होप ये क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे आपको। वन ए वन बी तो मैंने आपको ड्रॉप करवाया, उसे आप करिएगा, और वन सी भी यहाँ पर कंप्लीट हो गए। इसी तरह क्वेश्चंस इसमें और भी दिए गए हैं और सेम यही प्रोसीजर है, कोई डाउट्स नहीं है। आपको सीधे सोल्यूशन करना है, सोल्यूशन पे ध्यान देना है और वेरी इजीली तरीके से क्वेश्चंस कर सकते हैं। चलिए इसके कुछ क्वेश्चंस हम आपको नेक्स्ट पार्ट नेक्स्ट वीडियो में पढ़ा देते हैं, जिसमें आपको और भी क्वेश्चंस डाउट जो भी हैं वो भी आपके दूर हो जाए, क्योंकि ये यहाँ पे क्वेश्चंस थोड़े से और डिफिकल्ट है, इसलिए वीडियो बहुत लॉन्ग लंबा हो जाएगा। तो आप यहाँ पर देखें one A one B C हो गए हैं, डी ई एफ या कुछ और क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट रह गए हैं उन्हें ड्रॉप करवा रहे हैं, वो हम नेक्स्ट वीडियो और नेक्स्ट पार्ट में आपको पढ़ा देंगे। तो आई होप ये वीडियो पसंद आ रहे हो, क्वेश्चन समझ में आ रहे हो। वीडियो पसंद आ रहे हो तो लाइक जरूर कर दीजिए, इससे मोटिवेशन मिलता रहे, हमारे बच्चों को सभी क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं। और आपके जो भी class 7 के फ्रेंड हैं उनको मेरे वीडियो शेयर भी कर दीजिए, जिससे उनकी हेल्प हो सके, एग्जामिनेशन में अच्छे मार्क उनके गेन हो सके और आपके भी एग्जामिनेशन अच्छे से मार्क गेन हो सके। तो आप भी जरूर करें। हमारे चैनल पर नए हो, अभी तक आपने सब्सक्राइब ना किया हो, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन ऑल पे प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thanks for watching this video.